मच्छूर टीवी परसनेल्टी और बिग बॉस विनर सिधार शुकला की गुरुवार को हार्ट अटेक से मृत्यू हो गई मुंबई के कूपर अस्पिताल ने सिधार्थ के निधन की पुष्टी की है जानकारी के मुताबिक 40 वर्षियर सिधार्थ शुकला ने बुद्भार रात सोने से पहले कुछ दवाई खाई थी लेकिन उसके बाद वह सुबह उठ ही नहीं पाए अस्पिताल ने बाद में पुष्टी की की सिधार्थ की मौत हार्ट अटेक की वज़े से हुई टीवी इंडस्ट्री का बड़ा नाम सिधार्थ शुकला ने रियाल्टी शो बिग बॉस का 13 सीजन जीता था इसके अलावा वह खत्रों के खिलाडी के साथवे सीजन के विजेता भी चुने गए थे टीवी शो बालिका वधू से सिधार्थ शुकला ने देश के घर घर में अपनी पहचान बनाई थी मुंबई में 12 दिसंबर 1980 को जन्मे सिधार्थ शुकला ने अपनी करियर की शुरुवात मॉडल के तौर पर की थी साल 2004 में उन्होंने टीवी से अपना एक्टिंग डेब्यू किया 2008 में वह बाबुल का आंगन छुटे ना नाम के एक टीवी सीरियल में भी देखे गए लेकिन उनकी असली पहचान बालिका वधू सीरियल से बनी थी जिसने उन्हें घर घर तक पहुचा दिया टीवी इंडेस्ट्री में सफलता के बाद सिधार शुकला ने बॉल्यूट काभे रोक किया साल 2014 में आई हम्टी शर्मा की दुलनिया फिल्म में वह आलिया भट और वरुन धवन के साथ दिखाई दिये थे इसी साल उनकी वेब सिरीज ब्रोकन बड ब्यूटिफुल भी आई थी जिसने काफी सुर्खिया बटोरी थी सिधार शुकला टीवी का जाना माना नाम थे और सूशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते थे इस वीडियो में फिलाहाल के लिए इतना ही देश दुनिया की तमाम ताजातरीन खबरों के लिए लोकमत हिंदी को सब्सक्राइब करें अगर यह वीडियो आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पीच को फॉलो करना न भूले